Pregnancy के किस महीने में किस वीक में बच्चे का वज़न क्या होता है, मैं आपको डिटेल चार्ट बना करके और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि उसके रिस्पेक्टिव क्या वज़न होना चाहिए। यानी कि बच्चे के वज़न को लेके माँ बाप बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि बच्चे का weight gain क्यों नहीं हो रहा है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको चार्ट भी समझाऊंगी, साथ ही साथ ये भी बताऊंगी कि आपको कौन कौन से फूड आइटम लेने चाहिए जिससे कि आपका वजन, बच्चे का वज़न है वो बहुत तेज़ी से बढ़ता रहे। और मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर में अगर आपके बच्चे का वज़न बहुत ज़्यादा नहीं है तो बिल्कुल ना घबराएं, क्योंकि फर्स्ट ट्राइमेस्टर के हिसाब से नाइन्टी नाइन्टी ग्राम्स या फिर हंड्रेड ग्राम्स इतना ही बच्चे का वज़न होता है। लेकिन असली जो शुरुआत होती है बच्चे के weight gain की वो सेकंड ट्राइमेस्टर के बाद थर्ड ट्राइमेस्टर में स्टार्ट होती है। यानी कि सेकंड ट्राइमेस्टर में भी उतना तेज़ी से weight gain नहीं होता है, जैसे कि हंड्रेड ग्राम से बढ़ता बढ़ता वो नौ सौ ग्राम तक पहुंचता है या फिर एक किलो डेढ़ किलो तक भी बच्चे का वज़न जाता है सेकंड ट्राइमेस्टर में। लेकिन असली जो इंपॉर्टेंट टाइम होती है वो होती है थर्ड ट्राइमेस्टर, जहाँ पर बच्चे का फैट कंटेंट चढ़ रहा होता है। और उस टाइम पे महिलाओं को अपने ऊपर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है कि इस टाइम पे बच्चे का वज़न तेज़ी से बढ़ रहा होता है, तो कौन कौन से फूड इंक्लूड करेंगे जिससे कि आपके बॉडी में फैट का कंटेंट बढ़ेगा और आपके बॉडी वेट उतना नहीं बढ़ेंगे जितना कि बच्चे का वेट बढ़ेगा। तो आपको कुछ फूड का सिलेक्शन अच्छी तरह से करना है और कब कब क्या क्या चीज़ें खानी है सबके बारे में आज इस डिटेल वीडियो बनाई है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel Twins My World Care पे बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर सिंपली मैंने कुछ डेटा यहाँ पर डाले हुए हैं कि pregnancy वीक है, यहाँ पर एवरेज बच्चे का लेंथ क्या होना चाहिए। तो आप ये बिल्कुल ना सोचें कि बच्चे का जो लेंथ है वो सर यानी कि सर से लेके हेड टू लेके एकदम टो तक बच्चे का वो रहेगा, क्योंकि ये बच्चे की हाइट नहीं होती है। बच्चे की हाइट कंसीडर होती है सी आर एल से, यानी कि जो आपके क्राउन और रंप का जो लेंथ होता है, यानी कि मैं यहाँ पर लिख दूँ क्राउन यानी कि सर और रंप, रंप का मतलब होता है जो हिप का एरिया होता है, उस एरिया को हम रंप बोलते हैं। वहाँ से बच्चे की लेंथ देखी जाती है जो कि आपके बच्चे की एवरेज लेंथ है, और वहीं से कैलकुलेट होती है बच्चे की एवरेज वेट जो कि आपको अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में आती है। तो बेसिकली आपका बारह से लेके उनतीसवां हफ्ता जो होता है, यानी कि जो आपका सेकंड ट्राइमेस्टर होता है, उस टाइम पे आपके बच्चे का वज़न बिल्कुल कम होता है, बहुत ज़्यादा नहीं होता है। और सौ ग्राम से लेके यानी कि अगर बच्चा आपकी ती, तीसरी अगर मंथ चल रही है, यानी कि पहला दूसरा तीसरा महीना आपका कंप्लीट हो गया, तो हंड्रेड ग्राम से ज़्यादा बच्चे का वज़न नहीं होता है। और अगर आप सेकंड ट्राइमेस्टर आपका ओवर हो चुका है तो डेढ़ किलो तक भी बच्चे का वज़न जाता है। और अगर एवरेज लेंथ की बात की जाए तो चौदह सेंटीमीटर से लेके चालीस यानी कि चालीस सेंटीमीटर तक भी बच्चे का लंबाई जाता है, यानी कि क्राउन टू रंप लेंथ जो होती है वो बच्चे की एवरेज लेंथ होती है चौदह सेंटीमीटर से लेके चालीस पॉइंट फाइव तक। तो इसी तरह से हम ये देखते हैं कि यहाँ जो सेकेंड ट्राइमेस्टर है इस टाइम पे बच्चे का इतना ही वज़न होता है।
लेकिन अब सबसे इम्पोर्टेंट टाइम होता है जहाँ पर तीसवां हफ्ता जो होता है, तीसवें हफ्ते से लेके उनचालीसवें चालीस हफ्ते तक बच्चे की हाइट भी बढ़ रही होती है। यानी हाइट देख लीजिए चालीस सेंटीमीटर से लेके पचास सेंटीमीटर तक भी बच्चे का सी आर एल होता है, यानी कि क्राउन टू रम्प लेंथ होता है। और बच्चे का वज़न देखिए कितना सडनली बढ़ता है, यानी कि डेढ़ किलो से लेके three point six, three point eight, three point nine या फिर इनफैक्ट कह सकते हैं कि फोर किलो तक का भी बच्चा पैदा होता है अपने थर्ड ट्राइमेस्टर जब उसकी पूरी हो जाती है तब की मैं बात कर रही हूँ, उस टाइम पे बच्चे का वज़न इतना बढ़ जाता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर थर्टी वीक रहती है तो थर्टी वीक के आसपास बच्चे का वज़न वन पॉइंट सिक्स किलो रहता है। थर्टी थ्री के आसपास टू पॉइंट टू के जी तक भी जाता है, यानी कि अगर आपने अपना तीस बत्तीसवां अगर हफ्ता आपका पूरा हो गया तो दो किलो से ऊपर बच्चे का वज़न होना चाहिए। पैंतीस हफ्ते तक बच्चे का वज़न टू पॉइंट सिक्स तक आ जाना चाहिए। थर्टी नाइन वीक तक बच्चे का वज़न थ्री पॉइंट फोर के जी भी हो जाना चाहिए। तो ये एक नॉर्मल एवरेज डेटा है जिसके बारे में मैंने यहाँ पर बात की है। लेकिन माएँ तब घबराती हैं, उनको लगता है कि नहीं यही होना चाहिए, लेकिन आप बिल्कुल ना घबराएं अगर आपके बच्चे का वज़न प्लस माइनस अगर थोड़ा सा आ रहा है, क्योंकि आपके अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में भी प्लस माइनस कुछ ग्राम लिखा होता है। जैसे आपने देखा होगा एस्टिमेटेड fetal weight लिखा होता है और यहाँ पर लिखा होता है टू हंड्रेड थर्टी ऐसे करके ग्राम्स प्लस माइनस जैसे वन फिफ्टी ग्राम। तो प्लस माइनस का मतलब होता है कि आपका बच्चे का वज़न two point two three grams अभी चल रहा है और प्लस माइनस यानी कि ये ज़्यादा भी हो सकता है और कम भी हो सकता है। तो आप ये बिल्कुल ना घबरा घबराएं कि मेरे बच्चे का वज़न कम है। अगर ये हाईलाइटेड है, अगर बच्चे का वज़न जिस टाइम पे जैसे टू पॉइंट टू होना चाहिए लेकिन उस टाइम पे बच्चे का वज़न बिल्कुल कम है, लाइक अगर वन पॉइंट नाइन ही है, तो उस टाइम पे आप थोड़ा सा घबरा सकती हैं। लेकिन घबराने से काम नहीं चलेगा, आपको कुछ ऐसी डाइट लेनी है जो कि आपके बच्चे के लिए काफ़ी हेल्दी हो। अब डाइट का मैं नाम लिख रही हूँ, वो लोग जो कि वेजिटेरियन है, वेजिटेरियन लोग जिनको अपना वज़न नहीं बल्कि बच्चे का वज़न इंक्रीज़ करना है, तो वो सबसे पहले क्या करेंगी कि वो अपने भोजन में दालों को लेना स्टार्ट करेंगी। दाल यानी कि पल्सेज, पल्सेज आपको लेना है, पीनट बटर लेना है, पीनट बटर आप आराम से खाइए, घी खाइए, घी बहुत अच्छा ऑप्शन है, लेकिन घी खाने का ये मतलब नहीं है आपको मतलब तीन चार चम्मच पाँच चम्मच आप नहीं खाइएगा, बल्कि दो से ढाई चम्मच तीन चम्मच तक के घी आपको परमिसिबल है, इतना आप आराम से खा सकती हैं। दालें खाइए जो पल्सेस होते हैं, या आप सोया प्रोडक्ट ले सकती हैं, सोया प्रोडक्ट आप लीजिए, मिल्क प्रोडक्ट लीजिए, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा तेज़ी से weight gain होगा। या आप सप्लीमेंट के रूप में प्रोटीन पाउडर का भी इंटेक ले सकती हैं, यानी कि जो प्रोटीन का एक्स्ट्रा इंटेक होता है प्रोटीन पाउडर के रूप में, तो आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स जो होते हैं उसको आप ग्राइंड करके रख लीजिए, उसको प्रोटीन पाउडर बना लीजिए, या फिर डॉक्टर ने जो आपको डाइटरी सप्लीमेंट दिए हैं उसका भी आप उपयोग कर सकती हैं। लेकिन उसके साथ ही साथ जैसे मैंने सीड्स और नट्स की बात की है, तो नट्स भी आपको ऊपर से लेने हैं, सीड्स लेने हैं। उससे क्या होता है कि आपके बच्चे का वज़न तेज़ी से बढ़ता है।
आपका वज़न इतने तेज़ी से नहीं बढ़ेगा, बच्चे का वज़न बढ़ेगा। और जो लोग नॉनवेज खाते हैं उनके साथ ही साथ, मतलब नॉनवेज के साथ क्या होता है कि ये सारे चीज़ें तो अवेलेबल होती ही होती हैं, लेकिन उसके साथ ही साथ उनको मिल जाती हैं फिशेज़ में प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें। एग बहुत अच्छा ऑप्शन है। मैं आपको यही बोलूँगी कि अगर नॉनवेज खाने की इच्छा कम हो गई है आपकी pregnancy के दौरान तो कोई बात नहीं दोस्तों, आपका घबराने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा नहीं है कि उसी से आपका वज़न बढ़ेगा। आप अगर नॉनवेज खाने की इच्छा कम हो गई है तो सिर्फ एग को इंक्लूड करें। एग भी बहुत अच्छा ऑप्शन है जो कि आपके बच्चे का वज़न बढ़ाता है, बिल्कुल आपका वज़न बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। तो आप फिश को इंक्लूड करें, एग को इंक्लूड करें और जो आपका हेल्दी जो फ्रेश चिकन होती है, लीन मीट होती है, उसका आप इस्तेमाल करें। ये तीनों चीज़ें आपके लिए काफ़ी हेल्दी ऑप्शंस में से एक हैं। और अगर आप चाहें तो आप कोशिश ये करिएगा कि जब भी अगर आप एग खाइएगा उसको अच्छी तरह से कुक करके खाइए, मतलब अंडर कुक नहीं होना चाहिए, पोचेज वगैरह मत बनाइएगा। बॉयल करके आपको नियमित अगर आपने दो अंडे खा लिए आपका वज़न नहीं बल्कि बच्चे का वज़न बढ़ेगा। तो जितना अगर आप बच्चे का वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो आपको प्रोटीन का इंटेक अच्छा रखना है। तो ये सारे जो ऑप्शंस मैंने आपको बताए उसके साथ ही साथ आप फिश, एग और चिकन को भी इंक्लूड कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा ऑयली ना बना करके इसको हेल्दी ऑप्शन में बनाएं, ताकि बहुत ज़्यादा तेल मिर्च मसालों से होता क्या है कि बहुत ज़्यादा एसिडिटी वगैरह हो जाती है, तो इससे बेटर है कि आप इसको हेल्दी वर्जन में बनाइए और ये सारी चीज़ें लेना इंक्लूड करें। आपका वज़न, जैसे कि अगर आपने सपोज that late से आपने तीन तारीख को अल्ट्रासाउंड कराया, रिपोर्ट आ गई गड़बड़, ठीक है, गड़बड़ रिपोर्ट आ गई, कोई बात नहीं, आप बिल्कुल तीस दिन के बाद, थर्टी डेज के बाद ये सारे डाइट्स आप फॉलो करके देखिएगा, आपके बच्चे का वज़न एक किलो तो कंफर्म ही बढ़ा रहेगा। मतलब ऐसा नहीं है, मतलब आधा किलो से लेके एक किलो तक भी बच्चे का वज़न बढ़ जाता है। और थर्ड ट्राइमेस्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है और थर्ड ट्राइमेस्टर में आप बच्चे को अच्छा weight gain करा सकती हैं अगर आपकी डिलीवरी बिल्कुल हेल्दी होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि खुद का ही बहुत सारा वज़न बढ़ा लीजिए, आपका भी वज़न बढ़ेगा नो डाउट, क्योंकि ये चीज़ें आप भी ले रही हैं तो आपकी बॉडी को भी लगेगा। लेकिन जैसे मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई हैं, ये अगर आपने ले लिया तो आपके बच्चे का वज़न बढ़ेगा, ना कि आपका बढ़ेगा। तो होपफुली इस वीडियो में आपने सारी जानकारियां हासिल की कि कैसे कैसे बच्चे का वजन बढ़ता है और बच्चा अगर अंदर से मजबूत होगा तो वो आपको नॉर्मल डिलीवरी में भी हेल्प करेगा, वो पुश करने में भी अपने आप को हेल्प कर सकता है। तो डेफिनेट बेसिस पे आप अपने बच्चे की ग्रोथ के ऊपर ध्यान दें, अपनी खुद की केयर करें, आपकी pregnancy बिल्कुल अच्छी तरह से जाने वाली है। Hopefully this video helps you. Thank you so much for watching Twins My World Care.